अब हो रहे हो रातों रात का 12 कि बाइज रहा है और अब दिसे अपने से जैसाए उसे लगा लिए और वी नीद भी लग इस वाले हाथ पर नहीं लगाने लाएं एक ही हाथ के लगा लिया और और बीकोई है मैं आख किसि बोड़ू की लगा जी बूल्य को लगा दो थोड़ा वीडियो भी बना लेते हैं थे एक दिसम्पल से बनाया है और कल है वाट सभीतरी तो इस ख्लीम में दिला आ हैं वो जाते हैं गुड नाइट आप लोग से कल मिलते हैं हलो हलो फ्रेंड गुड मॉर्निंग और अभी सुबा के दस अभी दस बजने दस बजने वाले हैं तो रेडी हो गैं पुजा के लिए और अभी जाएंगे और देखिए अभी तक नहाया नहीं है और बेट सीट हम दो दिया है तो भी इसमें बिचायने है टाइम नहीं है वहां साज आजएंगे पुजा करके उसके बाद बेट सीट बिचाएंगे इसमे तो बहुत ज्यादा भीड हो जाता है आपके सुबा से बहुत भीड है बहुत बने रही है और वीडियो अच्छा लागी तो प्लीस वीडियो को लाइक भी कर दीजिए गाँ जो हम लोग यहां पर पहुंच गे है पूजा करने के लिए देखिए सब को पूजा कर रहे हैं और जुमे ब्लॉज सीली थी उसका फीटिंग अच्छा आया था मैं हलका डिले यह कुटी भले चला के चल भी जाते हम और यहां हम लोग का पूजा हो गया है तो अभी घर जा रहे हैं तो पहले भाबी लोग को छोड़ देंगे उसके बाद फिर मुझे ले जाएंगे पर यूप गॉर्म अमक्रीय फिर्ण किया जाँ कयों मैं खुचान काई यहां रहे हैं है तो उस्ताधे और मोग जदा के डी में के शाड़स बार साथा और बीजा करके आगे अगर बहुत ज्यादा हो रही है और देखियो अनुछ एरे तक खाया नहीं है खाना ईटे सुऩार्षु नहीं पहले है और दोकर हम किस नहीं होस्ती थेज़ने, हमें नहीं हो जाँ उसे अग्रीच वे गैश हम्राइनिय करना से सब्हों से सद्य Сेलोगे नहीं हम खर्णेल सी सब्सद्राइबस है किसे अधोड़bers, मुसंथ कापी अभी थोड़ा ठंड़ा होगी है हवा भी चिल रहा है और वारिस भी हो रहा है यह देखिया वारिस हो रहा है यह वारिस हो रहा है अच्छा लग रहा है थंड़ा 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 उत्ता भूक लगी घाने इसे भी भूक लगने रहा है तो फास्ट रखे हैं तो हम लोग कुछ खाते नहीं है कितना कोई होता है कि खा लेता पुजा करके मीठा खा लेता है यह बीळा रसुम प्येथ के खाता है साधिल स्मझन आतों तो हम लोग खाये नहीं खा रहे हैं यह वास्ट रखे हैं तो फास्ट रहे हैं तो पल फ्रूट पस भई खा रहे हैं और उनको पासंद नहीं है तो इसलिए में वीडियो नहीं बनाई और आप तो दिखाते हैं यह देखे पैकिंग हो गया है पैकिंग हो गया तो भी जा रहे कहा जाएंगा आप ब्लोग में पता चलेगा आगे जो दिखाने जा रहे थे तो ओभी देखिए बाहर वारे सब्सें थोड़ा वारे सबका गया तो यह दिखें मौसम कितना सुहाना हो गया है तुभी अधाय बज रहा है अधाय या तीन बज रहा होगा तीन बजा नहीं है बजेगा पर मौसम ठीक हो गया है रूप नहीं है और कल का हवाई शुरा तच्छा लग राशत में बजे कम रसे तीका है पावाचील में नहुंद तो अच्छ लाग रहें है जट पनी पॉज़ा देख्ज विरॉच तो बारिस काभी बन्तू किया है और ये से देखिंगी मेरं नहीं है इक हाथ पी लगाए और नहीं लगाए जाना क्योंकि एहां पर कोस्टल लेता लगा था अधर काफिनींट रहा था हलो हलो फ्रेंड कैसे हो आप सब I hope आप सब अच्छे होंगे और एकदम सस्त होंगे और यहां पर देखे यहां बोग आ गया है तो ट्रेण में बैट बैट गया है और आगे ब्लोग में आपको पता चलेगा कि में कहां जा रहे हैं और यह है राखा माईस स्टेशन तो यहां ट्रेन थोड़ी रुखा हुआ था तो स्टेशन जो बना हुआ है ने इसमें कलाकारी किया बहुत अच्छा लग रहा था देखके तो उसका मैं थोड़ा से वीडियो बना ली और हम लोग जा रहे हैं कोलकाता बस दो दिन के लिए घूमने के लिए यू ही जा रहे हैं तो वहां पर मैं मोसी रहती है तो बस वहीं जा रहे हैं मोसी से मिलने सब्तेशन में अछें तो nhân Pen तो हम लोग पहुंच गहें हैं स्टेशन हावडा स्टेशन जो बहुत बड़ा स्टेशन है और उसके बाद फिर हम लोग लोकल में बेट गें तो लोकल स्टेशन और हम तो ख अब हम लोग अच्छे वेजी ट्रेन था तो फिर उसके बाद यहां हम लोग पहुंचे साड़े बारा एक वजे तक घर पहुंचे तो भाई आया हुआ था लेने के लिए और यह साम का समय है तो यहां पर सबस्चेखे लिए कर दो का समय है तो इजी चुर्धण को चुर्धत वो इच्शके हैं एक तो फिर से लिए्या आपक्त टो इन का शेतल इन पर साव मत वान तो इन की कि अधान आपक्त पर एक जो आख अच्छधत इन एपक्त पर से लिए तो जन में एक यहां पर सबता अउना रह्त पर स्वलोव चलता है। साम में फ़ोड़ा इधर आ अगे थे गापिए तो यहां पर नदी आपको दिख रहा होगा नदी और भगल में फास्पिटल भी है। और यहां पर फिल्ड जैसे मैदान रहा है। तो यहां पे बहूत कोई आकर के बैठा हुए थे और खेल भी रहे थेई थे बैठा हुए थे तो यहां बहुत अच्छर ओठा हू उच्छअ में बहुत लिए साथे नो बजोह करीयाँ पर उसके बद हम लोग खेर आगी है खर से ज्यादा दूर नहीं है यह जगा सामने ही था और यह देखे तो हम लोग रात में गये थे तो वीडियो आपको थोड़ा अच्छा सा देखने रहा है पर गंगा को इस पार देखे लाइट पूरे जल रहा है नदी को इस पार का व्य है और यहां पर सामने नदी है तो यहां कम बेसी पानी होते रहता है और उस पार जाने के यहां स्टीमर भी लगा हुआ था और वीडियो अच्छा लेगे तो वीडियो को लाइक जरूर कर देजिएगा और जो भी नए है ना प्रेंट प्लीज सस्क्राइब कर लीजिए